आओ पावन प्रग्यापूराण शिशु निर्मान प्रक्रण मा जहिए ते पहला सवने सद बुद्धी मले सवनू कल्यान थाए सव उज्वल भविश्य नामार ग्यागडवदे ते विद्धिव्य भावना थी एक गायत्री महामंत्र आम भूर भूवाह श्वाह तत्सवितुर्वारेन्यां बर्गोदे वश्य धीमाहि धीयोयो नाह प्रचोदयात् ओम गुरुर ब्रहमा गुरुर विष्णु गुरुरेवु महेश्वर गुरुरेव परब्रहमा तश्मै स्री गुरुवे नमाँ अखंड मंडला कारं व्याप्तम येन चराचरं तत्पदम दर्शितम येन तश्मै स्री गुरुवे नमाँ ओम श्री गुरुषत्ता ये नमाँ आवायामी स्थाप्यामी ध्यायामी ततो नमस्कारं करोमी ओम आयातू अरदे देवी तिक्षरे ब्रहम वाधिनी गायत्रै छंद स्यामा तः ब्रहम योनीर नमोस्थुते या देवी शर्व भूतेशू मात्रु रुपेन संस्थिता नमस्तस्ये नमस्तस्ये नमू नमाँ अम्श्री गायत्रे दैवी एई नमा, अम्श्री कुल्दैवी माता एई नमा, आवाहयामी, स्थाप्यामी, द्यायामी, ततो नमस्कारम करो मी प्रग्यापूरान, सिशु निर्मान प्रक्रणमा, कतांक मा जोयलू हतों, के बारपण थी सिंचेला संसकारज, मनुष्यने महान बनावेचे, औने देशने पन स्रेश्ट नागरीको अरपण करेचे कवी डैनियल निशाड मा गरब विद्यार्थियोंने, जेची जिवस्तुओं मले, तेलाईने घरे आवया, आजोयने माताये काईउं, के जा, बदिवस्तुओं पाची आप्याँ, हुँ मैनत मजुरी करूँछु, अने माती तारी फित था पुष्टको पूरा पाडी आ सगवड तो जेवो असमर्थ होए, एमना मातेज, आपने असमर्थ लोको ना हक ना जूंटु इलेवाजुए, गांधी जीने पन बचपन मा रमतो प्रत्य प्रेम नोतो, छता पन ते ओशाडाना नियमोनु पालन करवा माते यथा समय रमतना मेदान मा आजर रहता हाता, एक दिवस सनिवार हतो, ते दिवसे सवारे बनवानू कामकाज चालिऊं, औने सांजे चारवागे खेलकू दती, बालक मोहन पासे गडियार ना हती, औने चोमासाना दिवसो होता, ते थे एमने समय ने खबर पन ना पड़ी, औने ते ओ मेदान मा मोडा पहुच्या, एड म मास्तर ने तेम निवात्मा विश्वास ना बेठो, औने एमने एक आनो दंड करयो, गांधी जी रडी पड़्या, आचे एड मास्तर कहिऊं, के तारा पिता जीतो मोटा मानस चे, एमना माटे एक आनो दंड भरवो, एक कोई मोटी वात नथी, ते आरे गांधी जी एक मुँ एतला माटे नथी रडी रएयो, परन्तु मने रणू एतला माटे आवे छे, के मने जूठो मानु आमा आवेयो, एड मास्तरे, आ बोडा आने सरड रदैना बाड़क नी सत्य निष्ठाती प्रभावित थै, अनेनो दंड माप करी दितो छे, बचपण नी आ नानी ना आनी वातो मानस्ने क्या थी क्या पोँचाडी देच, सत्य बोलवानू, सिक्षन, मोहननने माता पिता पासे थीज मडेलू ओतु, अरेश्चंद्र नाटेक जोवाती एने पोषण मडिव, गांधी जीय पूताना आखा जीवननने सत्यनी प्रयोक साड़ा बनावीने ए साब बित करी आपियूं के बचपनना च्स्त्रेष्ट संस्कारोनू परिणाम केटलू महाना आवे छे, सारिरिक, मानसिक, अने स्वभाव तथा चरित्र निद्रस्टिये जेव पछात स्थितिमा होई छे, तेव भार को पेदा क्यारे न करे, तेव समाजनू भार नवदारे ते गति थाये छे, सुरुष्टा आये लग्ननी व्योस्था इंद्रिय लिप्षानी पूर्ती तथा भोग विलास माटे नथी करी, परंतु स्रेष्ट नागरिकोने जन्मा अपवाप तथा नियमित जीवन जीवा माटे करी छे, लग्ना एक संकल्प छे, कि जे राष्ट्रना बविष्यना बड सत्ताने सन्मन्ने जागरुत्रा आखवा माटे करवाम आवे छे, सास्त्र कारोनुतु कथन छे, तावेही विवहावहे सहरेती दधावहे प्रजाम प्रजनानात तावहे पुत्रान विदयान विंदावय बहुन, एटले के लग्नानो उद्देश परश् प्रिति पूर्वक रहीने राष्ट्रने सारु संतान आपवानों छे, सारिरिक, मान्सिक औने सोभाव तथा चरित्र निद्रस्तिये स्वस्त, समुन्नत औने सुयोग्य व्यक्तिये जे लग्ना करवाजुये, दूस्त, पतित, दुराचारी औने सारिरिक तथा मान्सिक द् पछात मना हस्तिती वाड़ाई क्यारे पन लगन करवा जुए नी रुग वेद नुस्पष्ट आदेश चे जेम ना रदे शूद्ध निर्मण अने पवित्र होए तधा जेम नी उम्मर आहेतु माटे लायक होए तेवा युवक ने युवतियोज परस्पर पानी ग्रहन करे त्यों सक्ति संपन लगन करे ने परिवार ने सतेज बनावे समाजने सुयोग्य नागरिको आपवा माटेज प्रजनन थुए किली मंकोडानी जेम अयोग्य ने प्रतिभाहिन बाढकोने जन्मना आपवो जुए वन्स व्रदिनो अर्थ समाजने राष्ट्रने सुयोग्य आपवातेज मरणक पर जीवन तथा पित्रु योणी ने अस्तित्व एटलू साचु ओने महत्व पुरुन छे एटलू जी साचु एपन छे के योग्य संतन्ना स्रेष्ट करमोथीज पित्रु ओ तथा मातापिताने इच्छित योणी तथा सुख मडेज छे गांदारीने सो पुत्रो होता परंतु एमने सु संस्कार आपवामा आव्यानो होता कुन्ताजीने मात्र पांचेज पांडवो होता परंतु एमने एमने सु योग्य अने संस्कारी बनावामा कैं बाकी राख्यों नहतु महाबारत ना युदमा सो कवरवो मराया जारे पांच पांडवो विजयी बन्याचे महाराजा सगरनी बन्ये राणियोय तप करियू वर्दान मागती वक्ते एके एक हजार अने बिजाय मात्र एकज पुत्र मागयो भावनात्मक पोषण ना अबावे हजारेई पुत्रों जगडा खोर उद्धत उपद्रवी अने अनाचारी पाक्या अन्ते पुताना अभिमानने दुरविद्धिना कारने महर्शी कपिलनी साथे अन्याय करी बेठा अने छेवटे मृत्यू पामेया बिजी रानी नो जे एक नो एक पुत्र होवाना लिदे तेने योग्य अने भावनात्मक पोषण मढिव अने योग्य मार्ग दर्शन मेडविने ते महर्शी कपिलने पन प्रसन करी दिधा अने राज्यनू सारीरी ते संचालन करी खुब कीर्ती पन प्राप्त करी छे सगर्णाने रामणना लाखो पुत्रों नी पन एविज दूर्दसा थे यती निती सास्त्रों मा एकला माटेज कैवामा आवियों छे के वर्म एको गुणी पुत्रों नच मुर्खा सतान नपी एकस चंद्रस्तमों हंती नतु तारा सहस्त्रस एकले के सेकलों मुर्खों पुत्रों होवाना बदले एकज गुणवान पुत्र स्त्रेस्थ चे जेवी रिते एकलों चंद्रज अंधकार ने दूर करेचे हजारों तारानी एवी जरिते एकज गुणवान पुत्र समाजमा व्यापेलो अंधकार दूरकरी अने खुब प्रकास फेलावेचे वंस सतकर्मो थी चालेचे सोशंसकारी पुत्रना आथे अपायलू पिंडदान ज पित्रुओने सुखापेचे कुपात्र लोकोना पित्रुओपन नर्कमा जायेचे पोता नाथी जेटला संतानोना लाड, प्यार, संगरक्षन, विकास अने पोशननी पूर्ती व्यावस्ता थाई सके एटलाज संतानो पेदा करवाजुए वगर विचारे संतानोनो बोध लादनारा पोते पन दुखी थायेचे अने संतानोने पन दुखी करेचे बदा लोकोमा आज एकेवी मान्यता घर करी गईचे के संतान थी जे वन्स वेलो चालू रहेचे खर खर तो आ खोटू चिन्तन चे संतान जो गून कर्मने सभावनी द्रस्तिये निस्करूष्ट कोटिनू वन्स पाके तो वन्स ने पन डुबाडेचे तथा गर ने परिवार ने पन दुरगतिनी खाईमा धकेली देचे सास्त्रो मा एउं केवामा नथी आविउं के वन्स वरुधिती ज सत्गती मडेचे तथा नी संतान व्यक्तिने शत्गती मडती नथी पोताना सत्कर्मोथीज व्यक्तिने सत्गती प्राप्त थाईचे मनुष्बुतिमा कयों छे के केटलाई हजार कुमार ब्रम्चारी ब्राम्णोय संतान उत्पन कर्या वगरज उच विचारों सतकारेों औने सेवा द्वारा स्वर्ग लोग प्राप्त कर्याँजे अने कानी सहस्त्रानी कुमार ब्रह्म चारी नाम दिवंगतानी विप्रानाम कुरुत्वा कुल संततिम। अने कानी सहस्त्रानी कुल संततिम। अन्कराचारे जी, रामानंद जी, तुलसिदास, सुर्दास, मीरा, कबीर, ज्यानेश्वर, रैदास, रामक्रिष्न परमंस, विवेकानंद, महर्शी रमन, रामतीर्थ, अर्विन, राजा महेंद्र प्रताप, वगेरे कितलाय महापुरुषो एवा हता, के जेवो अविवाह रहा, के ग्रहस्त रहा, तो पन एमनी किर्ती, एमना संतानों थी नहीं, परन्तु एमना पोताना कार्यों थीज अमर बनीचे, आथी व्यक्तिनु नाम अने यस, संतान थी नहीं, परन्तु पोताना स्त्रेश्ट सदगुणों और सदकर्मों थीज वदेचे, तथा अमर बने जो संतानों अलकी कक्षाना होए तो जन्मा आपनार मातापिता तथा पुर्वजो बधायने एनु फड़ भगों उपड़ेचे अने मरणों तर जीवनमा तेओ बउत्रास्पामेचे महरसित दवम्य त्या हाजर रेलालोकोंने समझावेचे के जटला संतानों निजवाबदारीनों सारी रिते निवाह करी सकाए निर्वाह करी सकाए एटला जे संतानों मातापिताए पेदा करवाज जो संतानों निजिस संख्यावधारवाम आवे परंतु एमना प्रत्यनी के जेव कूड ने कलंकित करशे अने समाज माटे पन बोजारूप बन्षे। रुग्वेद मा स्पष्ट लख्यूँँचे। बहु प्रजा निरुत्ती मा विशेश अर्थात वधारे संतानों हमेशा दुखनू कारण बनेचे। एटलू जनाई अनिच निया प्रजनन केटलाए संकटो पेदा करेच। एने गंबेर ताथी समझवानों प्रहेत्न करिये तो खबर पडशे के मरणम बिंदू पातेन आवाडी उक्ती अक्षरस साचीच। एक जातना वीचीना मादा अनि एक खास प्रकारना करोडियानी मादा प्रजननीनी साथेज मृत्युना मुखमा होमाई जायेचे। मनुष्यनी बाबतमा आवुतो नथी बनतु, परंतु त्रास्तो लगबग एटलोज भगवो पडेचे। व्यास अने सुक्देवजीनु सुन्दर दरस्तांत आपियों छे। व्यास जीने इच्छा थाई के पूत्र उत्पन करूं के जेथी ते गडपणमा मने सहारो आपे तथा पिंडदान करे। पत्नी गर्भवती बनी, बाड़क खुब तेजस्विहतूं, गर्भमाज तपस्चर्या करवाला गयों, गर्भमाज सोड वर्ष्थ ही गया, तेथी व्यास दिये गर्भष्थ आत्मने बाहर नावानु कारण पूछियों, अने कईयों, बेटा में तारी बद्दीश पत्नी व्यावस्था करी राखीच, तारा थी मारों वंस चाल से एवी आसा राखीच, शुक देवे गर्भमाज रहे रहे पिताने दमकावता कयों, जो संतान थीज वंस चालतो हत, तो कुत्रा आने भुंड नी पन सदगती थेई जात, तमे तमारा कल्यान नी वात विचार मने तो चोर्यासी लाखियोनियों ना बहु करवा आनू भव थयाचे, पिताना खुब आगरहना कारणे शुक देवजी जनिम्या तो खरा, पन त्यार पची तरतज साधना करवा माटे जंगल मा जता रहा, एमने पिताने कोई जातनी मदद करी नहीं, के एमनी मदद लिदी नहीं, केट-केटला द्रस्तान तो बताव्याचे, प्रग्यापुरणमा गुरुदेवे, महान विचारक सीसेरों साथे एक सर्दार ने बोला चाली थाई गई, सर्दार है कयूं, के तमे नीच कूड ना छो, तमार याने मारी वच्चे सर्खामनी मा कई रित थाई सके, तम अने तमारी कुलिंतानो, तमारी साथे अंताव से, कुलिंतानो सबंध जन्म साथे नहीं, परंतु चार्ग्त्र साथे छे, वांसनो एक व्रुक्ष हतों, जंगल मा एकलू उभुवतों, तेनी नजिक मा रहता लोको, एमा थी ज्यारे जरूर पड़े, त्यारे नानी मोटी लाकडियो कापी ने लई जता हाता, एक दिवस नारज्जी तेहां थी निकड़ाच, वांसे करगरीने एमने कईूं, के मारो परिवार मोटो बने, एव अमने आशिर्वादापो, नारज्जी तधास्तु कईने आगडवद्या, थोड़ा दिवस पची वांसना अंकुर जरूर होई छता लोको एक आपता नो था, पक्सियो एमा माड़ा बाण धुआना पन बंद करी दिदाच, एक वार जोरदार वावा जोडू आवियों, वांस एक बिजा साथे गसावा लागया, और आग सडगी उठी, आखो जुन्ड बड़ीने खाक थे गयों, मरते मरते मांस ने विचार आवेओ, कि परिवार वधारवान बदले जो एकलो जरयो हतने तोमार यादसा न था, आवा तो कितला है द्रस्तान तो प्रग्यापुराण मा आप्या छे, राज गुरुह निराणी चेतनाने गरभावस्तामा मांस खावानी इच्छा थे, एने कितला है न पिताने जंगल मा पूरी ने पोते गादी उपर बेठो, पुत्र पिताने त्रास आपतो हतो आ जोईने राणी ने बवु दुख थेयों, राणी नी चेतनाने पन खुब दुख थेतो हतों, परन्तु ते काई करी शक्ती नोहती, तेने दिवसमा एकवार पोताना पतीने पिताने आरिते त्रास आपवाना कारणे एक दिवस पूत्र ने खुब दुख थेयों, तेमने बंदी ग्रह माथी मुक्त करवा, तथा तेमनी हतकडी तोडी नाखवा माटे जाते अथोडो लईने गयोंचे, अथोडानो गा भुल्ती राजाने वागयों, औने त्या जेम प्राण पंखेर उडी गयों, चेतना आने एनो पती बन्ने मासाहार करवाना पापनु फण भोगवी, अने परलोक सिधाव्याज, माता पिता जो कुमार गगामी होई, तो तेमना संतानो पन एवाज पाकेज, अने एतला माटे जगयोंचे, खुद मावतर जोदे नही ध्य बाड़क क्या थी बने महान, अवी अधुभूत वातोलाई, असिशू निर्मानमा, अगड़ा आउतार इशू, आप सोवने नम्रविन अंती, क्या दिविय संदेश ओडियो, रुशी चिन्तन चेनल जेत पूर्णा माध्यम थी, आपनी पासिवीना मुल्य पोचाडवामा आवयोच, तो आशंदेश ने अनसांबलेव नहीं करता, अन्यस ने स्वजन ग्रुपों मा पन फरवर्ड करी, दैवी संस्कृती, रुशी संस्कृती, सत्योगी संस्कृती,